नमस्कार, मैं Lata Tomar. आज kahanikitchenki में हम दाल पालक बनाएंगे जो बहुत ही पौष्टिक होती है, बहुत स्वादिष्ट होती है, कम मसालों में बनती है, कम तेल में बनती है। तो आप एक बार ट्राई ज़रूर करें। तो हम शुरू करते हैं बनाना।
ये हमने पालक लिया है और पालक को हम साफ करके छांट लेंगे और अच्छे से धो लेंगे। आप या तो काट के धो सकते हो या पहले धो सकते हो। और हमने एक बड़ी गड्डी ली है पालक की।
पालक को बारीक काट लेंगे। मैं बाद में धोऊंगी, पहले नहीं धोया है मैंने। इस टाइप से लेंथ गड्डी को इसी टाइप से रखोगे तो पालक काटने में बहुत इजी रहेगा, आसान रहेगा। तो बिल्कुल बारीक काट लेंगे इसे। जब हमको इस टाइप से सब्जी काटते हैं तो हमको बहुत धार वाला चाकू चाहिए रहता है, जो तेज़ धार हो इसमें। और ये उंगलियां जो होती हैं इनको हमेशा अंदर रखें, नहीं तो कट लग जाएगा आपकी उंगलियों में। बाकी का आप जैसे भी काटते हो बहुत महीन काटने हैं, बारीक काटें इसे। हम इसी तरह से पूरा काट लेंगे। ये बारीक काट लिया है। अब इस, अब हम इसे अच्छे से धोएंगे। तीन चार बार पानी में डालना पड़ेगा, किसी बड़े बर्तन में डाल के, और फिर धोएंगे। आपको उसी तरह से धोना है, नहीं तो ये जो हरी सब्जियां होती हैं पालक वगैरह वो किस किसी रह जाती हैं जो खाने में अच्छी नहीं लगेंगी। तो आपको इसे कई बार धोना है जब तक साफ पानी नहीं निकल आए। अब हम क्या करेंगे, हमने एक आधा कटोरी चने की दाल ली है तो इसे डाल लेंगे, इसमें कुकर में डाल लेंगे। और जो पालक काटा था वो डाल लेंगे। हमने अच्छे से धो लिया है, एक बार और बता देती हूँ आपको, बहुत अच्छे से धोना है इसे, बारीक काटना है। दाल ली थी तो हमने इस कटोरी से ली थी। ज़्यादा पानी नहीं लगता इसमें। पहले हम दो कटोरी ही पानी डाल के देखेंगे। पालक में नमक कम लगता है तो नमक स्वाद अनुसार ही डालें आप। थोड़ा सा हल्दी डालेंगे, आधा छोटा चम्मच। आधा कटोरी पानी और डाल रही हूँ। कुकर बंद कर देंगे और इसमें हम पांच सीटियाँ लेंगे। पांच सीटी लेने के बाद थोड़ी धीमी गैस करके पाँच मिनट के लिए रखेंगे और फिर गैस बंद कर देंगे।
दाल के छौंक के लिए हमने कुछ सामान लिया है, वो बताती हूँ।
हमने ये हरी मिर्ची ली है, ये तीन बड़ी हरी मिर्ची काट के लिए हमने, तीखी कम होती है, आप थोड़ा स्वाद अनुसार भी ले सकते हो अगर तीखी है तो। थोड़ी सी हींग ली हमने, एक छोटा चम्मच जीरा लिया है। लहसुन इसमें ज़्यादा लगेगा तो हमने बीस के करीब लहसुन लिए है जिसे हमने काट लिया है। एक बड़ी लाल मिर्ची ली है जिसे तोड़ लिया है सूखी हुई। दो टेबल स्पून हमने बेसन लिया है। इसे हम क्या करेंगे, बेसन को बॉल में डालेंगे और थोड़ा पानी डालेंगे इसमें।
इसे घोल लेंगे, इसमें लम्स नहीं पड़ने चाहिए, अच्छे से घोल लें इसे। पहले कम पानी डाल के घोलें, मैंने एक साथ पानी डाल दिया, थोड़ा टाइम लगेगा, लम्स पड़ जाते हैं, ज़्यादा पानी डालते हैं तो थोड़ा थोड़ा करके डालें तो सही हो जाएगा ये। तो ये हमारा बेसन घुल गया है, इसे हम एक साइड रख देते हैं और हम दाल को दाल को देखते हैं। और अब हम दाल खोल के देख लेते हैं। ये दाल में हमने पांच सीटी लगा के पाँच मिनट लिए धीमी गैस पर रखा और ठंडा करके खोल लिया है। इस टाइप से पक चुकी है। इसमें क्या करेंगे, जो हमने बेसन लिया है पानी में घोल के उसे डाल देंगे, चलाएंगे अच्छे से, थोड़ा सा पानी और डालेंगे जरा सा, क्योंकि हमको अभी गैस पर रखना है। और अब हम इसे गैस पर चढ़ा देंगे। बस गैस जला देते हैं और थोड़ी देर इसे रखेंगे गैस पर। एक बार बॉयल आ जाए उसके बाद पाँच मिनट तक रखेंगे, फिर इसमें बघार लगा देंगे। इसमें बॉयल आ गया है और इसे हम हम दूसरी गैस पर रख देते हैं। तब तक हम इसमें बघार की तैयारी कर लेते हैं, बघार बना लेते हैं इसका। हम एक चम्मच तेल डालेंगे और एक चम्मच घी डालेंगे, बस यही डलेगा इसमें। आप दो चम्मच घी में भी लगा सकते हो, दो चम्मच तेल में भी लगा सकते हो। गरम गरम हो गया है, इसमें हम जीरा डाल देंगे, हींग डाल देंगे, लहसुन डालेंगे, थोड़ा भूनेंगे। लाल मिर्ची थोड़ी देर से डालेंगे क्योंकि लाल मिर्ची हम पहले डाल देंगे तो लाल मिर्ची जल जाएगी सूखी जो है। हरी मिर्ची डाल देते हैं, भूनेंगे दोनों चीज़ों को। अभी इसे और थोड़ा सा भूनेंगे, लहसुन को बिल्कुल ब्राउन करेंगे। अभी ब्राउन नहीं हुआ है लहसुन, ये ब्राउन होने लगा है तो अब इसमें लाल मिर्ची डाल देंगे। और हमारा ये भी बन बन गया है। इसमें क्या है, जो बेसन डालते हैं उसे पकाना होता है, इसलिए इसे रखते हैं पाँच छः मिनट के लिए। और आपके पास हींग वाला पानी हो तो वो भी डाल सकते हैं इसमें। मैं थोड़ा सा हींग वाला पानी भी डाल देती हूँ इसमें। हींग वाला पानी मतलब हींग को पानी में घोल के रख लेते हैं। और उधर हमारा बघार भी पक चुका है, वो भी बताते हैं अभी। इसे दूसरी गैस पर रखती हूँ। इस टाइप से हो गया है, ब्राउन हो गया है लहसुन, और बस इसमें डाल देते हैं इसे।
आप लहसुन नहीं खाते हो तो सिर्फ हींग जीरे का छौंक लगा सकते हो।
ये थोड़ा सा मैंने गार्निश के लिए रखा है, बनके तैयार है ये। अभी आपको सर्व करके बता देते हैं। ये हमारी चने की दाल लौकी बनके तैयार हो गई है। तो आपको पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। Thank you.